आज मैं आपको इस वीडियो में हरियाणा बोर्ड ने जो नाइन्थ क्लास के लिए नई किताब लगवाई है जिसका नाम नैतिक शिक्षा है, इस किताब के सातवें पाठ के question answer कराऊंगा। पहले छह पाठों के question answer मैं पहले ही करवा चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप उन सभी वीडियोज़ के लिंक से वीडियो को देख सकते हैं। इस बुक की तैयारी करना ज़रूरी है क्योंकि इस बुक से जब आपके फाइनल एग्जाम होंगे तो हिंदी के क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब भी नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब पहला क्वेश्चन देखते हैं। class ninth chapter 7 और जो चैप्टर का नाम है वो है गणित गौरव ब्रह्मगुप्त। पहला क्वेश्चन है, महान गणितज्ञ ब्रह्मगुप्त का जन्म कब और कहाँ हुआ? आंसर देखें, महान गणितज्ञ ब्रह्मगुप्त का जन्म पाँच सौ अठानवे ईस्वी में भिन्नमाल नामक स्थान पर हुआ। यह स्थान माउंट आबू राजस्थान में है तथा गुजरात राज्य की सीमा में सीमा से लगा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, ब्रह्मगुप्त के खगोल शास्त्र से संबंधित प्रसिद्ध ग्रंथ का नाम बताओ। तो आंसर देखें इसका, ब्रह्मगुप्त के खगोल शास्त्र से संबंधित प्रसिद्ध ग्रंथ का नाम ब्रह्मस्फुट सिद्धांत है। यह ग्रंथ भारतीय खगोल शास्त्र का प्रमाणिक एवं मानक ग्रंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, ब्रह्मगुप्त द्वारा प्रतिपादित कट्टाकाध्याय का संबंध गणित की किस शाखा से है? तो आंसर देखें इसका, ब्रह्मगुप्त द्वारा प्रतिपादित कट्टाकाध्याय का संबंध बीजगणित से है। उन्होंने बीजगणित को उन्होंने बीजगणित को कुट्टक की संज्ञा दी है। कुट्टकाध्याय में उन्होंने बीजगणित का अनिधार्य रैखिक एवं समीकरणों के हल दिए हैं। इसके अध्याय दो में त्रिकोणमिति पर कार्य किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, ब्रह्मगुप्त कृत खंड खाद का मुख्य विषय क्या है? तो आंसर देखें, ब्रह्मगुप्त कृत खंड खाद ग्रंथ का संबंधित त्रिकोणमिति से है। इस ग्रंथ में ब्रह्मगुप्त ने विशेष रूप से अंतर्वेशन तथा समतल त्रिकोणमिति एवं खगोलीय त्रिकोणमिति दोनों में जया और कोटिज्या के नियम उपलब्ध कराए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, ब्रह्मगुप्त का गणित के क्षेत्र में क्या योगदान है? आंसर देखें, गणित के क्षेत्र में ब्रह्मगुप्त का योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण है। उन्होंने बीजगणित, त्रिकोणमिति, ज्योतिष गणित एवं अंक गणित सभी विषयों पर महत्वपूर्ण कार्य किया है। उन्होंने अपने ग्रंथ ब्रह्मस्फुट सिद्धांत में गणित विषय के अध्यायों में अंक गणित के सभी प्रक्रमों का ज्ञान दिया है। उन्होंने गणित विषय से संबंधित शून्य के उपयोग के नियम खोजे हैं। वे पहले गणितज्ञ हैं जिन्होंने गणित ज्योतिष की रचना विशेष क्रम से की और ज्योतिष तथा गणित को अलग-अलग अध्यायों में बांटा। आधुनिक गणित के एक इतिहासवेत्ता हावर्ड इब्स के शब्दों में कर्ण की लंबाई ज्ञात करने के ये सूत्र भारतीय ज्योतिष के सबसे विलक्षण और उत्तमतम में अनुपम है। गणित के क्षेत्र में उनके महत्वपूर्ण योगदान को देखकर प्रसिद्ध ज्योतिषी एवं गणितज्ञ भास्कराचार्य ने उन्हें गगक चक्र चूड़ामणि के नाम से सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, गणितज्ञ ब्रह्मगुप्त का संक्षिप्त जीवन परिचय दीजिए। आंसर देखें, महान ज्योतिषी और गणितज्ञ ब्रह्मगुप्त का जन्म सन पाँच सौ अठानवे ईस्वी में भिनमाल नामक स्थान पर हुआ। यह स्थान राजस्थान के माउंट आबू में है तथा गुजरात राज्य की सीमा से लगा हुआ है। इनके पिता का नाम विष्णुगुप्त था। ये अपने समय में उज्जैन गुरुकुल के प्रमुख खगोल शास्त्री थे। इन्होंने गणित तथा खगोल शास्त्र से संबंधित दो महत्वपूर्ण ग्रंथों ब्रह्मस्फुट सिद्धांत एवं खंड खाद की रचना कर अद्भुत ख्याति अर्जित की। इनकी मृत्यु 680 ईस्वी में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, ब्रह्मस्फुट सिद्धांत ग्रंथ की महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? आंसर देखिए, ब्रह्मगुप्त के ग्रंथ की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता बीजगणित है। उन्होंने बीजगणित के कुट्टक की संज्ञा दी है। ब्रह्मगुप्त ने समीकरणों के नए हल सुझाए। वे पाई का मान वर्ग दस मानकर चले। उन्हें, उन्होंने न केवल वर्गीकरण की विधि का वर्णन सबसे पहले किया, बल्कि विलोम विधि का भी सटीक और विस्तृत वर्णन किया। ब्रह्मगुप्त ने अपने ग्रंथ में 24 प्रकार के प्रश्नों के समाधान प्रस्तुत किए हैं। इनमें जोड़ना, घटाना, त्रासिक, भांड, प्रतिभांड, श्रोणी व्यवहार, क्षेत्र व्यवहार, त्रिभुज, चतुर्भुज तथा क्षेत्रफल जानने की रीति, चित्र व्यवहार, ढाल, खाई आदि के घनफल घनफल जानने की रीति, त्रैवाचिक व्यवहार, राशि व्यवहार, अन्न के ढेर का परिणाम जानने की रीति, छाया व्यवहार आदि हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, ब्रह्मगुप्त के गणित के क्षेत्र में तीन महत्वपूर्ण कार्य बताएं। आंसर देखें, ब्रह्मगुप्त के गणित के क्षेत्र में तीन महत्वपूर्ण कार्य निम्नलिखित हैं। पहला है वर्गमूल तथा घनमूल ज्ञात करने की सरल विधियां दी हैं। दूसरा है शून्य के गुणधर्म की व्याख्या करते हुए उसे एक अलग अंक के रूप में उल्लेखित किया। शून्य के उपयोग के नियम खोजे। नेक्स्ट पॉइंट है ब्रह्मस्फुट सिद्धांत के अध्याय 12 श्लोक संख्या 44 में उन्होंने वर्ग समीकरण के मूल ज्ञात करने की विधि दी है। यहाँ से आपके एमसीक्यू वाले एक एक नंबर वाले क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं। और पहला क्वेश्चन है ब्रह्मगुप्त का जन्म कब हुआ, तो इसका आंसर है पाँच सौ अठानवे ईस्वी में। दूसरा क्वेश्चन है ब्रह्मगुप्त के पिता का नाम है, तो विष्णुगुप्त, आंसर है विष्णुगुप्त। और तीसरा क्वेश्चन है ब्रह्मगुप्त विचरित ग्रंथ है, तो आंसर देखें ब्रह्मस्फुट सिद्धांत और खंड खाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, ब्रह्मस्फुट सिद्धांत में कितने अध्याय हैं, तो इसका आंसर है पच्चीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, ब्रह्मस्फुट सिद्धांत में कुल कितने श्लोक हैं, तो इसका आंसर है एक हजार आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, कुट्टुक का अर्थ है, तो इसका आंसर है बीजगणित। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, खंड खाद ग्रंथ की रचना किस वर्ष हुई, तो इसका आंसर है छह सौ पैंसठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, ब्रह्मस्फुट सिद्धांत का अरबी अनुवाद है, तो इसका आंसर है सिंध हिंद।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, किस अंग्रेज विद्वान ने कटकाध्याय का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद किया? तो इसको, इसका आंसर है कोलबुक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाश्चात्य जगत में अनिवार्य वर्ग समीकरण का श्रेय किसे, किसे है? तो इसका आंसर है जॉन पेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, गगक चक्र चूड़ामणि किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर है जॉन पेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मगुप्त की मृत्यु किस वर्ष हुई? तो इसका आंसर है छह सौ अस्सी, छह सौ अस्सी ईस्वी में। ये थे आपके क्लास नाइन्थ के सातवें चैप्टर यानी कि नैतिक शिक्षा के सातवें पार्ट के question answer. video अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब भी नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।